Hello student, welcome to my YouTube channel AK MtCourse। आज मैं class 9 का chapter 4 linear equation in two variable का एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 8 बताने जा रहा हूँ। जो क्वेश्चन नंबर 8 है बोल रहा है कि in countries like Usa And Canada temperature is measured in Fahrenheit. Simply सी बात है, बता रहा है कि कोई कंट्रीज है Usa And Canada, वहाँ पर जो टेम्परेचर है उसको फ़ारेनहाइट में मेजर किया मेजर किया जाता है, जबकि whereas in countries like India, जबकि जो हमारा भारत देश है वहाँ जो टेम्परेचर किस में मेजर किया जाता है, सेल्सियस में। तो हमको एक इक्वेशन दिया है, लीनियर इक्वेशन, जिसके थ्रू हमको फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट करना है। ठीक, सिंपली से आइए हम करते हैं। तो इसके अंदर टोटल 5 क्वेश्चन है, हम एक एक क्वेश्चन को अभी करते हैं। बोला है कि पहला question, draw the graph of linear equation above using Celsius for x axis and Fahrenheit for y axis. ठीक, हमको एक ग्राफ ड्रॉ करना है जिसमें जो हमारा सी है ना वो किस पर लाई करे, एक्स एक्सिस पर। सी यानी सेल्सियस, सेल्सियस हमारा एक्स एक्सिस पर लाई करे और जो फ़ारेनहाइट है वो वाई एक्सिस पर लाई करे। ठीक, आइए तो ग्राफ ड्रॉ करने के लिए फ़ारेनहाइट और सेल्सियस की मिनिमम 2 या 3 वैल्यू मानी मालूम होनी चाहिए। आइए चलिए, मैंने पहला जो फ़ारेनहाइट है, देखिए फ़ारेनहाइट इज इक्वल टू क्या है, nine upon five multiply Celsius plus thirty two. ठीक, ये फ़ारेनहाइट का फ़ारेनहाइट का फॉर्मूला है। चलिए, तो मैंने सी की जगह यानी एक बार में सेल्सियस की जगह क्या लिया है, माइनस फोर्टी, माइनस फोर्टी लिया है। तो यहाँ माइनस फोर्टी जब मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव एट जा कट जाएगा, तो माइनस साइन था तो माइनस एट हो जाएगा। अब nine multiply minus eight minus seventy two plus thirty two minus forty हुआ, क्योंकि भाई ये निगेटिव साइन है, ये पॉजिटिव साइन है, जब सॉल्व करेंगे तो माइनस फोर्टी आ जाएगा। ठीक, यानी अगर हम सेल्सियस माइनस फोर्टी लेते हैं तो फ़ारेनहाइट भी हमारा माइनस फोर्टी आएगा। अब लेते हैं सेल्सियस 10, तो देखिए हमने सेल्सियस 10 लिया, 10 मतलब इससे मल्टीप्लाई करना है 10 से, तो 2 टाइम्स में ख़त्म हो जाएगा 5 से। अब मल्टीप्लाई करेंगे 9 मल्टीप्लाई 2 तो 18 आएगा, प्लस 32 तो हमारा 50 आ जाएगा। यानी अगर हम सेल्सियस 10 लेते हैं तो फ़ारेनहाइट हमारा फ़ारेनहाइट 50 आ जाएगा। अब इसको हम इसी कोऑर्डिनेट को हम आइए यहाँ ग्राफ पर करते हैं। चलिए, सेल्सियस माइनस फोर्टी, फ़ारेनहाइट भी हमारा माइनस फोर्टी है। तो अब सेल्सियस के यहाँ पास है, देखिए एक्स एक्सिस वाला सेल्सियस है ऊपर दिया है, और वाई एक्सिस वाला जो हमारा है वो फ़ारेनहाइट है। चलिए, अब माइनस फोर्टी माइनस फोर्टी दोनों में ढूंढना है, तो देखिए माइनस फोर्टी यहाँ भी है, माइनस फोर्टी यहाँ भी है, तो यहाँ से जब परपेंडिकुलर डालेंगे और यहाँ से, तो यहाँ पास एक बनाएगा पॉइंट, ठीक, ये आपका एक पॉइंट हुआ। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, सेल्सियस एक्स एक्सिस है, तो सबसे पहले एक्स एक्सिस वाला देखते हैं, देन वाई एक्सिस वाला। तो एक्स एक्सिस पर टेन देखिए यहाँ पास मिला आपको, अब वाई एक्सिस पर फिफ्टी यहाँ पास मिला, यानी यहाँ से आप परपेंडिकुलर डालते जाएंगे और यहाँ से तो यहाँ पास मीटअप करेगा, ठीक। अब इन दोनों मीटअप को जहाँ ये दोनों हैं इनको ज्वाइन कर दीजिए स्केल की हेल्प से, तो आपका ग्राफ रेडी हो जाएगा। चलिए हमने ज्वाइन कर दिया। ऐसे ही आपको करना है, सिंपली सी बात है। सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि फ़ारेनहाइट और सेल्सियस की वैल्यू क्या है, माइनस में है या प्लस में है, ठीक। ये आपका कंप्लीट हुआ। अब आइए क्वेश्चन नंबर टू करते हैं जो इसी के अंदर है। क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है कि if the temperature is thirty degree Celsius so what is the temperature in Fahrenheit. बताना है कि अगर टेम्परेचर थर्टी डिग्री सेल्सियस पर है तो फ़ारेनहाइट क्या होगा, इसका वैल्यू फाइंड करना है। तो आइए जब सिंपली सी बात है, फॉर्मूला दिया ही है, बस पुट कर देते हैं। तो F is equal to nine by five multiply thirty, क्योंकि सी के जगह पर कितना दिया है thirty degree plus thirty two, five six जा, अब मल्टीप्लाई करेंगे आप तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी सिक्स नहीं fifty four plus thirty two equal, अब ऐड करेंगे तो एटी सिक्स आ जाएगा, एटी सिक्स फ़ारेनहाइट, ठीक, बस eighty six degree degree Fahrenheit, ये आपका आंसर हो गया। आइए नेक्स्ट देखते हैं थर्ड नंबर, ऐसे ही करना है। If the temperature is 95 degree Fahrenheit में है तो what is the temperature in Celsius. चलिए सिंपली सी बात है, फोर जो फ़ारेनहाइट है उसके जगह क्या लेना है ninety five, ninety five degree to nine upon five multiply C thirty two, ठीक। अब थर्टी टू को इधर इधर भेजेंगे आप जब, तो आपका आ जाएगा ninety five minus thirty two equal nine by five multiply C, ठीक। अब इसको माइनस कीजिए तो माइनस करेंगे तो आपका आ जाएगा सिक्सटी थ्री, ठीक। अब देखिए सिक्सटी थ्री, अब सिक्सटी थ्री इधर आके आ गया। अब ये क्या है कि डिवाइड कर रहा है तो इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में आएगा, और ये मल्टीप्लाई में है तो इधर जाएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, ठीक, इज इक्वल टू सी। तो यहाँ से जब काटेंगे तो सेवन आ जाएगा, सेवन मल्टीप्लाई फाइव आपका आ जाएगा थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस। सेल्सियस कितना आ गया है आपका, थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस आ गया है। चलिए चलिए अब नेक्स्ट जो फोर्थ नंबर क्वेश्चन है कि if the temperature is zero zero degree Celsius, अगर दो कंडीशन दिया है, अगर टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस है तो आपका फ़ारेनहाइट क्या होगा, फ़ारेनहाइट क्या होगा। और दूसरा कंडीशन है अगर फ़ारेनहाइट जीरो डिग्री है तो सेल्सियस क्या आएगा। मैंने इसीलिए दो पार्ट्स कर दिए हैं ताकि दिक्कत ना हो। आइए पहला कंडीशन में करते हैं, जो हमारा सेल्सियस है कितना है, जीरो डिग्री पर है, तो F is equal to nine upon five multiply zero plus thirty two, तो आपका फ़ारेनहाइट आ जाएगा thirty two, thirty two degree. ठीक, देखिए कैसे आया आपका फ़ारेनहाइट, जब जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो पूरा जीरो हो जाएगा, अब प्लस थर्टी टू तो thirty two plus zero thirty two ना थर्टी टू ही आएगा। अब आइए अब देखते हैं, अब यहाँ बोला है कि फ़ारेनहाइट आपका जीरो डिग्री सेल्सियस है, तो zero degree ninety five nine upon में फाइव प्लस थर्टी टू। ठीक, अब देखिए यहाँ जीरो है तो अब ये प्लस थर्टी टू है तो इधर आएगा तो क्या आ जाएगा माइनस थर्टी टू। ठीक, अब देखिए is equal to nine upon five multiply C. ठीक, चलिए ये डिनोमिनेटर में है तो इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई करेगा, यानी thirty two minus thirty two multiply five upon में नाइन। ठीक, is equal to जो आपका सेल्सियस है। चलिए अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा माइनस वन सिक्सटी अपॉन में नाइन। अब तो अब अब जब इसको डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा Celsius is equal to minus seventeen point eight degree Celsius, ये आपका आ जाएगा। ये फ़ारेनहाइट आ गया। ठीक, ऐसे ही करना। आइए जो क्वेश्चन नंबर फाइव है उसको भी देख लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, is there a temperature which is numerically the same in both Fahrenheit and Celsius, if yes find it. बताना है कि ऐसा कोई टेम्परेचर आएगा, ऐसा कोई कंडीशन जहां पास जो हमारा फ़ारेनहाइट और सेल्सियस है दोनों न्यूमेरिकली सेम हो, अगर है तो बताइए। तो है, यस आपका आएगा, आपका आएगा। अभी आप जस्ट जो हमने पहला क्वेश्चन किया था इसी का, ठीक, उसमें हमारा आया था माइनस फोर्टी और ये एक किस में आया था, एक सेल्सियस में आया था, एक आया था माइनस फोर्टी फ़ारेनहाइट में, जब जो मैंने अभी जो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन किया था आया था। यानी कब होगा, जब आपका सेल्सियस जो है किस पर हो, माइनस फोर्टी डिग्री पर, और फ़ारेनहाइट भी माइनस फोर्टी डिग्री पर हो, तभी न्यूमेरिकली सेम आएगा आएगा। चलिए ऐसे ही आपको करना है, सभी क्वेश्चन को फॉर्मूला पर ध्यान देना है। फॉर्मूला अगर आपसे बनता है जो ऊपर दिया हुआ है, चलिए उसी पर आधारित है। Thank you. अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारा चैनल AK MtCourse को सब्सक्राइब कीजिए, एक लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।